यह जो diagram आपको सामने दिखाई दे रहा है यह housing cover का diagram है यह वाला इससा इसका friend view है और यह वाला इससा इसका side view है अगर आप इसकी height पर ध्यान देंगे तब आप पाएंगे कि इसकी height 75 mm दे हुई है मगर साथ में plus minus 0.05 mm भी दिया हुआ है दोस्तो इस बात का ध्यान रखना कि यह वाला symbol tolerance का होता है इसका मतलब है अगर इसकी height 75 mm से 0.05 mm ज़्यादा हुई या फिर 0.05 mm कम हुई तब भी इस part को reject नहीं किया जाएगा क्योंकि दोस्तो ये बात आपको पता होनी चीए कि machine भी बिल्कुल accurate size नहीं बना सकती है यही कारण है कि normally mechanical चीजों में tolerance दी जाती है ताकि part waste ना हो जाए ये वाली center line जो आपको दिख रही है वो ये तो दर्सा रही है कि ये वाला हिस्सा इस part के बिल्कुल center है बना हुआ है साथ में ये line ये भी दर्सा रही है कि ये तीनो circle बिल्कुल सिधाई में एक ही center line पर बने हुए है यह वाला सिंबल डायमेटर को दरसाता है और यहाँ पर लिखा हुआ है डायमेटर 11 तीन होल्स इसका मतलब है इन तीनों सर्कल का डायमेटर 11 mm ही है यहाँ पर जो M10 लिखा हुआ है मतलब इसमें 10 mm की चूड़िया कटी हुई है इसको इंग्लिस में थ्रेड भी का जाता है नीचे वाले डैमेंशन में एक सर्कल के सेंटर से दूसरे सर्कल के सेंटर तक की दोरी 50 mm दी हुई है इसको हम PCD 50 भी बोल सकते हैं PCD की फुल्फरम होती है पिछ सर्कल डैमेटर जिसका मतलब होता है कि एक सर्कल के सेंटर से दूसरे सर्कल के सेंटर तक की दोरी उपर वाले हिस्से के लंबाई 45 mm दी हुई है और बीच वाले सर्कल का डैमेटर 13 mm है अब हम इसके साइड विउ पे आते हैं आप देख सकते हैं कि ये वाला इस्सा आपको एक रैक्टेंगल दिखाई दे रहा है मगर इसका साइज डैमेटर 25 है मतलब ये बड़े वाले सर्कल का साइड विउ है जो कि देखने में रैक्टेंगल लग रहा है ये वाली hidden line इस वाले circle की है और ये वाली hidden line इन दोनो circles की है ये वाली hidden line इस वाले भाग की है जिसमें M10 की taping की गई है अथाथ 10M की चूड़ी काटी गई है ये वाला symbol machining का होता है साधारन तोर पर किसी भी surface को smooth बनाने के लिए machining की जाती है इसके side view के नीचे dimension में दो तरह से dimension की गई है पहला 22M दूसरा 10M लेकिन इसमें part B का size नहीं दिया गया है तो अगर हम 22 में से 10M गटा लेंगे तो इसका size 12M आ जाएगा उपर वाले हिस्से के लंबाई 17M दे हुई है और इन दोनों हिस्से के लंबाई हमें निकालनी है वो हम questions को solve करते समय निकालेंगे तो चलिए इस चितर से संबंदित कुछ questions को भी solve कर लेते हैं पहरा question इसमें दिया हुआ है कि diameter 13,6 की गईराई कितनी है दोस्तों आप देख सकते हैं कि diameter 13 का hole इसमें यहाँ पर दिया हुआ है अगर आप इसके side view में देखेंगे तो आप पाएंगे कि इसकी गईराई यहाँ यहाँ पर 12M दे हुई है तो हम इसका answer लिख देंगे यहाँ पर 22 diameter 11 के कितने शेद हैं दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर चिदर में लिखा हुआ है diameter 11, 3 holes तो हम यहाँ पर लिख देंगे 3 holes कितनी सदाओं बार machining करनी है दोस्तों मैंने आपको बताया था कि यह ओला symbol machining का होता है और आप देख सकते हैं यहाँ पर यह ओला symbol दो जगा पर दिया हुआ है मतलब इसका भी answer हो जाएगा 2 taped hole का माप क्या है दोस्तों मैंने आपको यह बात पहले भी बतायती कि जिस hole में taping की गई होती है उसको हम taped hole कहते हैं आप देख सकते हैं इसमें taping की गई है M10 की पसले यहाँ पर हम लिख देंगे M10 हाउसिंग कवर की उचाई कितनी है दोस्तों आप देख सकते हैं कि इसकी उचाई 75 M दियो हुई है लेकिन इसमें plus minus 0.05 M की टोल्डन्स भी दी गई है तो हम यहाँ पर लिख देंगे 75 plus minus 0.05 R कम आप क्या है दोस्तों आप देख सकते हैं कि R यहाँ पर यह दिया हुआ है और अगर आप इसको side way में देखेंगे तो आप पाएंगे कि इसमें diameter 25 दिया हुआ है और diameter का आदा होता है R जिसको English में radius भी कहते हैं मतलब अगर हम लग 25 का आदा करेंगे तो इस time answer आएगा 12.5 हम यहाँ पर लिख देंगे 12.5 यह कम आप क्या है दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ देहां तक कि दूरी 22 ऐम दे हुई है लेकिन उपर की दूरी खली 17 ऐम दे हुई है तो अगर हम लोग 22 में से 17 ऐम को घटा लेंगे तो इसकी दूरी 5 ऐम आजाएगी और अगर हम लोग 10 और 5 को आपस में जोड़ देंगे तो इसकी वेल्यू आजाएगी 15 ऐम अगर हम लोग 22 में से 15 एम को घटा लेंगे तो इसकी वेल्यू आजेगी 7 एम मतलब एक अमाप आजएगा 7 एम वी का माप क्या है दोस्तों आप देख सकते हैं कि इसकी टूटल लंबाई 20 एम है लेकिन इतने की दूरी 10 एम है तो अगर हम लोग 22 में से 10 एम को घटा देगी तो यहां पर बी की वेल्यू आजएगी तो अगर हम लोग 22 में से 10 एम को घटा लेते हैं तो इसकी वेल्यू आजएगी 12 एम एक 6 से दूसरे 6 की दूरी कितनी है दोस्तों आप देख सकते हैं इसकी दूरी यहां पे 50 हैं दियोगी है तो हम दियां पे लिख देंगे 50 फाइनली यह कोस्टन हमारा यहीं पर कंप्लीट होता है उम्मीद करते हैं कि यह वीडियो आपके लिए हेल्फुल होगी मगर अगर आपको अभी भी इस टॉपिंग में कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और अगर आपको इसी तरह थी और भी मेकानिकल ड्रोइंग को समझना है तो आप मेरी यह वाली प्लेनिस को चेक कर सकते हैं तो मिलते हैं अब आपसे अगली वीडियो में तब तक लिए भन्यवाद